नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम एक ऐसे अद्भुत विषय पर बात करने जा रहे हैं जिसकी वजह से बड़ी संख्या में लोग परेशान होते हैं। इसको इस तरह से समझ के देखिए दोस्तों, एक परिवार में तीन भाई हैं और पिता है। सबसे बड़ा वाला भाई छोटी ही उम्र से, जब उसकी उम्र 18 और 17 साल थी, तब से एक मेडिकल स्टोर अपना शुरू करता है और उसमें होलसेल का काम शुरू करता है। और उसके बाद में वो धीरे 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 जैसे उसकी एज 34, 35 तक आती है तो वो अपने छोटे से कारोबार को करोड़ों के कारोबार तक अपनी मेहनत से बना लेता है। अब उसके साथ ही उसके दो भाई जो मेडिकल फील्ड में ही हैं, लेकिन छोटे मोटे तरीके से काम करते हैं, लेकिन अलग करते हैं, भाइयों की विचारधारा में फर्क है। अब जो बीच वाला भाई है, अर्थात सेकंड नंबर ऑफ सन, वो अपने फादर को और अपने छोटे भाई को अपने साथ मिला करके और बड़े वाले भाई को उसके कारोबार से रातों रात बेदखल कर देता है, क्योंकि जो बड़ा भाई जिस दुकान पर काम कर रहा था वो दुकान उसके फादर के नाम थी। और उस जो लड़के ने मेहनत की, 35 इयर्स तक जिस लड़के ने मेहनत की, अपना एक नाम बनाया, उस नाम की आ, के साथ वो जगह को जोड़ के देखा जाता है कि कौन सी शॉप किस नाम से किस जगह पर है। जगह का भी बहुत महत्व होता है किसी कारोबार के चलने में। और रातों रात उसको बेदखल कर दिया गया और उसके अपने भाइयों ने उसके फादर के साथ मिलकर षड्यंत्र किया और रातों रात उसे कारोबार से बाहर कर दिया। उसके बाद उसने नए सिरे से अपनी जिंदगी शुरू की। इसी तरह का दोस्तों एक केस और भी है। एक परिवार में चार बच्चे हैं। बड़ा वाला बेटा कारोबार करता है, जिसका कारोबार बहुत साधारण रूप से चलता है। छोटा वाला बेटा बैंक में नौकरी करता है और अच्छी पोस्ट पर उसका सिलेक्शन हो जाता है। उससे छोटी दोनों बहनें भी अपनी अपनी पढ़ाई पूरी करके और अपनी फैमिली में लगी रहती हैं, अपनी फैमिली में जो भी फैमिली के काम होते हैं उनको आगे बढ़ाती रहती हैं। ठीक है।
दोस्तों, अचानक से क्या होता है कि फैमिली के लोग मिलकर जो लड़का सबसे ज़्यादा अपने परिवार की ज़िम्मेदारी उठा रहा था, पूरे परिवार की ज़िम्मेदारी उठा रहा था, जिसका सिलेक्शन बैंक में हुआ था, उस व्यक्ति के खिलाफ परिवार के सारे लोग षड्यंत्र करके उसे ये डिसीज़न सुना देते हैं कि आप अपने रहने का बंदोबस्त अलग कर लो। रातों रात ये डिसीज़न हो जाता है और उसे बिना उसको चार बर्तन भी दिए घर से निकाल दिया जाता है। उसके छोटे बच्चों के साथ, उसकी पत्नी के साथ उसे घर से अलग कर दिया जाता है। ये ईश्वर की अनुकंपा है कि उसके पास एक बहुत अच्छे स्तर का सरकारी जॉब है। इसके बाद भी दोस्तों, इस तरह के कई केसेस हमको ऐसे देखने को मिलते हैं जिनमें अपनों के षड्यंत्रों के शिकार होते दिखाई देते हैं बहुत सारे लोग। आपकी कामयाबी से केवल बाहर वाले ही नहीं जलते, अपने घर के जो लोग अपने होते हैं वो भी बड़ी मात्रा में अंदर ही अंदर सुलगते रहते हैं। सच तो ये है कि आपको कामयाब होते हुए कोई नहीं देख सकता, सिर्फ अपने माता-पिता को छोड़कर। दोस्तों, कौन सी होती है वो ग्रह स्थितियाँ जो इंसान के साथ रातों रात इस तरह की स्थिति बना देती है? कहने को तो कहा जाता है कि कुंडली के छठे भाव से हम रोग, ऋण और शत्रु का विचार करते हैं। तो क्या सभी तरह के झगड़े, फसाद, सभी तरह के षड्यंत्र कुंडली के छठे भाव से ही देखे जाते हैं? नहीं। जन्म कुंडली के अंदर कुछ ऐसी ग्रह स्थितियाँ और बनती हैं जो इंसान को रातों रात उसके अपनों के द्वारा षड्यंत्र के माध्यम से एक बहुत बड़ी विपत्ति में फंसा देती हैं। दोस्तों, विशेष तौर पर इन दोनों व्यक्तियों की जो अभी हमने आपको जिनके बारे में बताया, एक मेडिकल लाइन का लड़का और दूसरा बैंक वाले सज्जन, इन दोनों लोगों की जब कुंडली का अध्ययन हमने किया तो उसमें स्पष्ट तौर पर हमें यह देखने को मिला कि जिस लड़के का मेडिकल स्टोर है उसके लग्न का स्वामी कुंडली के छठे और बारहवें भाव के स्वामी के साथ कुंडली के चौथे भाव में बैठा है।
अब कुंडली के चौथे भाव में बैठा हुआ है, जैसे ही लग्न की दशा शुरू होती है, एकदम से ये घटना घटती है और उसे उसके कारोबार से हटा दिया जाता है। उसे वापस शून्य से शुरू करना पड़ता है और वो अपने परिवार के आगे कुछ बोल भी नहीं पाता। इसी तरह से हमने दूसरी कुंडली का जब अध्ययन किया, जो बैंक वाले सज्जन हैं, उनकी कुंडली में कुंडली के लग्न का स्वामी कुंडली के आठवें भाव में बैठा हुआ था। अब दोस्तों, कुंडली के आठवें भाव में लग्न के स्वामी के होने के बाद उस पर पाप ग्रहों की दृष्टि भी थी, कोई शुभ प्रभाव नहीं था। उस व्यक्ति को रातों रात परिवार के लोगों ने षड्यंत्र करके और उसे घर से निकाल दिया। तो दोस्तों, यहाँ पर स्पष्ट तौर पर एक षड्यंत्र योग किस प्रकार से बनता है, जो इन दो कुंडलियों के अलावा भी बड़ी, बहुत बड़ी संख्या में कुंडलियों में देखने को मिलता है कि यदि लग्न का स्वामी कुंडली के आठवें भाव में बैठ जाए और उस पर पाप प्रभाव आ जाए, किसी भी तरह का कोई शुभ ग्रह का प्रभाव न हो, तो जातक के ए, कुछ ऐसे ग्रहों की दशा अंतरदशा, जैसे छठवें आठवें बारहवें भाव की दशा अंतरदशा आ जाए, तो जातक के अपने ही अचानक उसके साथ षड्यंत्र कर जाते हैं। इसी तरह से दूसरी स्थिति यह होती है कि यदि जन्म कुंडली में लग्न का स्वामी कुंडली के अंदर कमजोर होकर छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी के साथ और विशेषकर आठवें भाव के स्वामी के साथ यदि बैठ जाता है और उसके बावजूद उसके ऊपर कहीं कोई किसी पाप ग्रह का प्रभाव आ जाता है, तो डेफिनेटली ऐसा जातक अपनों के षड्यंत्र का शिकार होता है। दोस्तों, बाहर वाले जब किसी तरह की कोई इस तरह की घटना को अंजाम देते हैं तो इंसान को अफसोस नहीं होता, लेकिन जब अपने ब्लड रिलेशन के लोग, जब अपने खुद के अपने कहे जाने वाले लोग इस तरह की घटना को अंजाम देते हैं, तो ये इंसान के जीवन के लिए एक बहुत बड़ी त्रासदी बन जाती है, जो इंसान मरते दम तक कभी नहीं भूल पाता।
तो दोस्तों, जिस भी जातक की जन्म कुंडली के अंदर लग्न के स्वामी लग्नेश का संबंध कुंडली के आठवें भाव से बन रहा है या कुंडली के छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी के साथ लग्न का स्वामी कमजोर होकर बैठा है, विशेषकर आठवें भाव के स्वामी के साथ, तो जातक को बहुत सावधान रहना चाहिए। अपने गुप्त राज, अपनी प्राइवेट जो भी आपकी डिस्कशंस हैं वो किसी भी व्यक्ति के साथ नहीं करनी चाहिए, नहीं तो आठवां भाव पीड़ादायक है। और जब ये जागृत हो जाता है लग्नेश की कमजोरी के कारण या लग्नेश से संबंध बनाने के कारण, तो ये भाव जीवन का सबसे बड़ा पीड़ा देने वाला भाव बन जाता है। तो दोस्तों, यदि षड्यंत्र योग से जुड़े ये दो सूत्र आपको अच्छे लगे हों तो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।